साथियो असलाम अलाइकुम मैं निशात अहमद आप तमाम साथियों का इस्तक्बाल करता हूँ खेर मक्तम करता हूँ वेलकम करता हूँ आपके अपने की यूटूब चैनल जी एस ऑनलाइन पर सभी साथी बतलाएंगे साउंड बगरा के लिए आप लोगों को मिल रही है चलिए सभी लोग जल्दी जल्दी से वीडियो को एक बार आप लोग लाइक कर देंगे और अगर आपने हमारे यूटूब चैनल जी एस ऑनलाइन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे ये हमारा उर्दो गरामर का 49 वीडियो है आज के इस वीडियो में हम रिल्म बयान जो कल हमने पढ़ा था तश्वी उसके बाद जो दोसरा है इस्तियारा आज हम लोग उसको पढ़ेंगे इस्तियारा में आज हम लोग जानेंगे मुस्तार लगु किसे कहते हैं मुस्तार मिन्हु किसे कहते हैं और वजह जामे किसे कहते हैं इन तवाम को हम लोग काफी डिटेल में आज की इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं कल मैंने आपको पढ़ाया था तश्बी एक बार उसको हम लोग रिपिट कर लेते हैं जैसे साथियो अगर मैं बोलू कि जैद चांद की तरह खूबसूरत है क्या है? जैद चांद की तरह खूबसूरत है अब इस मिसाल में देखिए साथियो जैद जो के मुशब्बा है और चांद जो के मुशब्बा भी ही है और की तरह जो के हर्फ तश्बी है और खूबसूरत जो के साथियो दोनों के अंदर पाई जा रही है जो के आपका वजह जामिय है ठीक है या वा जही मुश्तरक है साथ यो इन तमाम चीजों को कल हमने जाना था आज हम लोग जानेंगे इस्तियारा तो इस्तियारा किसे कहते हैं इस्तियारा का बयान इस्तियारा के लोगवी माना है उधार लेने की क्या लेने के उधार लेने की एक बात आप हमें बतलाएग अगर आप किसी से दस रुपिया उधार लेते हैं कितना रुपिया उधार लेते हैं तो वो दस रुपिया आपका होता है या फिर उसी का होता है क्या होगा आपका राइटेंस है तो दस रुपे तो आपने ले लियाने साथ यो तो उधार है लेकिन आपके पास दस रुपीया आ गया तो वो दस रुपीया अब आपका रहा अगर्चे वो करजा ही है वो उसका नहीं रहा अब उससे आप कुछ भी कर सकते हैं तो इसमें की तरह के जैसा ये सब कुछ नहीं रहेगा डारेक्ट साथ यो उधार ले लिया जाएगा ध्यान दीजिएगा इस्तियारा के माना क्या है ? उधार लेने की हैं ध्यान दीजिएगा ilm-i-bयान की इस्तिलाह में एक शै को यानि एक चीज़ को बिएन ही दोसरी चीज करार दे दिया जाए बियांड ही दोसरी चीज कह दिया जाए और उस दोसरी शय के लवाजिमात पहली शय से मनसूब कर दिये जाएं तो उसे इस्तियारा कहा जाता है थोड़ा सा आपको यहाँ पर दुश्वारी अगर हो रही होगी तो अभी के लिए हो जाएगा आप ध्यान दिजेगा जैसे साथ जो कोई मा अपने बच्चा से कहती है कि मेरा चांद आ रहा है ध्यान दिजेगा मा ने कहा अपने बच्चे से कि मेरा चांद आ रहा है मेरा चांद आ रहा है ध्यान दिजेगा साथ यह बच्चे को डारेक्ट कह दिया कि मेरा समुराग बच्चा इसको खुबसूरत नहीं कह चांद की तरो ह खुबसूरत नहीं। बलके चांद की जो खुबसूरती है उसको साथ वो डारेक्ट ले लिया गया और इसको चांद ही कह दिया गया बच्ची को क्या कह दिया गया चांद ही कह दिया गया यही साथियों होता है इस्तियारा के अंदर के मुशबबा भी ही को ले ही लिया जाता और डारेक्ट कह दिया इता है तू गधा है यह नहीं कहा गया कि तू गधा की तरह है तू गधा है डारेक्ट साथियों किसी को आप गधा ही कह द ही करार दे देना और पहली शय की तवाम लवाजमात को साथ यूकिस से इससे मद्सूब कर देना इसी का नाम है इस्तियारा धियान दीजेगा नोट में है इस्तियारा में हर्फ तश्वी और मुशबा भी ये मुशबा भी ही और हर्फِ تشبیح, ये मुशबा भी नहीं होगा, ठीक है, मैं इसको साथियों सही कर दूँगा, इस्तियारा में हर्फِ تश्बीح नहीं होता, इसको याद रखेगा, यानि की तरह किय जैसा इसमें नहीं होगा, यही एक पहचान है साथियों, जैसे कि मैं लिखूं, जैद चांद क की तरह, जैद चांद की तरह, खूब सूरत है, यह इस्तियारा की मिसाल नहीं है, इसलिए कि इसमें की तरह आ गया, अगर मैं कहूं कि जैद चांद है, यह आपका इस्तियारा की मिसाल हो जाएगी, इसलिए कि इसके अंदर की तरह के जैसा के वज़ा से, इसम मिसाल इसके यानि एक concept आपको ये मिला कि इस्तिहारा के अंदर हर्फित तश्वी नहीं होगा ठीक है साथियो अब एक और मिसाल देखिए इबन मर्यम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई ये भी साथियो आपको इस्तिहारा की मिसाल है ठीक है उसके बाद अरकाने इस्तिहारा कितने है उसको हम लोग जानेंगे अरकाने इस्तिहारा चार नहीं बलकि अरकाने इस्तिहारा तीन है कितने साथियो अरकाने इस्तिहारा तीन है कौन-कौन से है तो एक-एक करके आप देखिए एक नंबर में है मुस्तार लहू, दोसरे नंबर में है मुस्तार मिन्हू, तीसरे नंबर में है वजह जामि, दियान दिजेगा, लहू मतलब होता है, लाम मतलब होता है के लिए, और हुजो है, इसमें जमीर है, तो इसका हो जाएगा लहू, यानि जिसके लिए मुस्तार का मत उधार लिया जाए और मुस्तार मिलू है कि जिस से उधार लिया जाए दिया देज़ेगा अगर मैंने कहा कि जैद चांद है जैद चांद है ये हमारा इस्तिहारा की मिसाल है तो इसके अंदर मैं किस के लिए साथ में उधार ले रहा हूं तो जैद के लिए उधार ले रहा आपका मुस्तार लहू हो जाएगा क्या हो जाएगा मुस्तार लहू हो जाएगा अच्छा किस से उधार ले रहा हूं तो चांद से उधार ले रहा हूं चांद जो है यह आपका साथ यो क्या हो जाएगा यह मुस्तार मिन्वू हो जाएगा अगर आपने ये समझ लिया तो आज के इस वीडियो के पूरे concept को आप बहुत ही अच्छे डंग से समझ लेंगे दियान दीजेगा मुस्तार लगू किसे कहते हैं वो शक्स या चीज जिसके लिए कोई लफ्ज या खुबी उधार लिया जाए जैसे मेरा चांड आ रहा है साथियो क्या कह रहा है कि वो शक्स या चीज जिसके लिए कोई चीज या कोई लफ्ज या खुबी उधार लिया जाए साथियो वो क्या कहलाता है मुस्तार लगू कहलाता है जैसे यह मेरा चांद आ रहा है यहां पर किसके लिए उधार ले रहा है तो मेरा मेरा से मुराद लड़का होगा या लड़की जो भी हो जाए ठीक है ज्यान दीजेगा तो मंदर्दाबाला मिसाल में लड़के को चांद कहा गया इसलिए लड़का क्या हो जाएगा मुस्तार लहू हो जाएगा, साजदा, साजदा परी है, साजदा परी की तरह नहीं, वलके परी है, तो इसमें साजदा के लिए साथ क्या उधार लिया गया, परी का होना, ये आपका साजदा क्या हो जाएगा, मुस्तार लहू हो जाएगा, क्या हो जाएगा साथ लोग, मुस्तार लहू हो जाएगा ठीक है इसको आप लोग याद रखेंगे उसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो मुस्तार मिन्हू को समझेंगे आप मुस्तार लवू सभी लोग समझ गए इसमें किसी को भी कोई दिक्कत कोई प्रोब्लम है तो आप बताएं ठीक है चलिए बाद अच्छी ब उधार ली जाए उसे क्या कहेंगे मुस्तार मिन्हू कहेंगे जैसे मेरा चांद आ रहा है चांद क्या हो जाएगा मुस्तार मिन्हू जाएगा दियान दीजेगा यहां पे साथियो मेरा जो यह मुस्तार लवू है उधार किस से लिया गया चांद से तो चांद आपका हो जा क्या कि साजदा परी है, किसके लिए उधार लिया गया, किस से उधार लिया गया, परी से उधार लिया गया, तो परी आपका क्या हो जाएगा, मुस्तार मिन्हू हो जाएगा, उसके बाद आगे है वजह जामिट, क्या है वजह जामिट, किसको कहते हैं साथ्यों, तो मुस्ता लगु और मुस्तार मिन्हु में जो सिफत मुष्टरक हो उसे वजह जामि कहते हैं यानि मुष्टरक मैंने कल तश्वी वाले वाले में समझाया था कि जो दोनों के अंदर पाई जाए उसको साथियो वजह जामि कहते हैं जैसे मेरा चांद आ रहा है लड़का और चांद के द अब एक मिसाल और आप समझे ताके यह सारे concept आपको खिलियर हो जाए साथियो अगर मैं यह बोलू के जैद चांद है क्या बोलू जैद चांद है ध्यान दीजिएगा जैद चांद है यह आपका इस्तियारा की मिसाल है तो जिसके लिए उधार लिया जाए तो जैद के जाएगा मुस्तार लहू, जिससे उधार लिया जाए, किससे उधार लिया गया, चांद से उधार लिया गया, तो चांद क्या हो जाएगा, आपका मुस्तार मिनु हो जाएगा, जो दोनों के अंदर, यानि मुस्तार लहू और मुस्तार मिनु हो, दोनों के दर्मियान, जो मु जो मुश्तरक है तो कहिएगा खूबसूर्ती क्या है खूबसूर्ती इसी खूबसूर्ती को कहेंगे वजह जामिः कहेंगे ठीक है साथियो एक बार आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजेगा और साथियो हमने ये जाना कि इस्तियारा के माने होते हैं उधार लेने की अरका तो आज के लिए इतना ही आज का ये छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा लेकिन बहुत है ये वीडियो आप इसको जरूर नुट कर लीजेगा काफी एहम है साथियो फिर मिलते हैं आप से नेक्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ जब तक के लिए खुदा हाफिज आप साथियो आप साथियो आप साथियो